Hello student, welcome back to our channel. This side Priyanka Khanna, आपके अपनी एजुकेटर। बेटा आज हम आपके सामने लेके आए हैं आपकी ही डिमांड पे होम्योपैथी के बारे में। बच्चों के बहुत कमेंट्स ऐसे आते हैं कि हमें क्या चूज़ करना चाहिए, है ना, किसमें क्या डिफरेंसेस होते हैं, विच वन इज़ बेटर। तो देखिए, सबसे पहले आपको एक चीज़ हम यही बोलेंगे कि बेटा बेटर इन द सेंस कि किसी भी चीज़ को ये नहीं कहा जा सकता कि कोई बिल्कुल उसका स्कोप नहीं है, फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी बात होती है कि यस, ये बिल्कुल बात सही है कि जो हम लोग पहले आयुर्वेदा को एक प्रियोरिटी वाइज नहीं लेते थे, अब उसकी प्रियोरिटी काफ़ी अच्छी है, उसकी वैल्यू बहुत अच्छी है, ठीक है। सो इस बात पे आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि अगर हमने आयुर्वेदा को चूज़ कर लिया तो आयुर्वेदा को लेने पे हमारा आयुष के जितने कोर्सेज होते हैं उसको लेने पे पता नहीं क्या होगा, स्कोप है कि नहीं है। सो आप इससे बेफिक्र हो सकते हैं, ठीक है। अब बात होती है कि जैसे आपको पता है कि उसके अंदर कई कोर्सेज आते हैं, तो आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पे होम्योपैथी के बारे में कि वो कितना आपके लिए कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है या फिर उसकी क्या Eligibility क्राइटेरिया है, उससे आप क्या ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, हम इसके बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। सो वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है बेटा, एंड साथ ही साथ अगर आप चैनल पे नए हैं तो जल्दी से जल्दी आप सब्सक्राइब कर दीजिए, बिकॉज हमारे इस चैनल के मीडियम से आपको कई काउंसलिंग के वीडियोस तो मिलते ही हैं, साथ ही साथ और भी चीज़ों के लिए नोटिफिकेशंस मिलती हैं, यानी कि जैसे कि सरकारी जॉब हो गई, ठीक है, किसके एडमिट कार्ड आए, ये सारी भी चीज़ें आपको पता चलती हैं। तो आप लोगों को भी सजेस्ट कर सकते हैं, साथ ही साथ खुद भी आप सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर दीजिए। तो बेटा क्या है, सबसे पहले अगर हम BHMS course की बात करते हैं तो BHMS सबसे पहले एक अंडर ग्रेजुएटेड डिग्री प्रोग्राम होता है, ठीक है। It is a under graduate degree program, सबसे पहली बात। उसके बाद है कि इसका फुल फॉर्म, बहुत बार ऐसा क्या होता है बच्चे BHMS BHMS लेकिन फुल फॉर्म भी नहीं पता होता। सो फुल फॉर्म क्या है, bachelor of homeopathic medicine and surgery. Homeopathic holistic medical system है जहाँ पे ट्रीटमेंट जो भी किया जाता है वो एक नेचुरल या फिर आप कह सकते हो नेचुरली जो हीलिंग सिस्टम है उसको इन्हांस करके, है ना, जहाँ पे आपको अगर याद हो तो एक गोलियां वाइट कलर की मीठी मीठी सी गोलियां मिलती हैं, यस वही होम्योपैथी है ये। सो BHMS course duration आपका पाँच साल का होता है and six month including one year of internship को आप मिला लीजिए तो ऑलमोस्ट मान के चलिए साढ़े पाँच साल का ये कोर्स होता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे कि क्या इंपॉर्टेंट है, लाइक आपको ट्वेल्थ पास होना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, from the approved educational board. फिर उसके बाद है कि आपके पास ट्वेल्थ में कौन कौन से मेजर सब्जेक्ट्स का होना इंपॉर्टेंट है, वो बेटा बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, इंग्लिश, ये मेजर सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपके पास होने चाहिए, ठीक है। सो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी को माना जाता है कि मेन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जब आप इस तरीके के किसी मेडिकल फील्ड में जाते हैं।
साथ ही साथ वहाँ पे एटलीस्ट 50% आपको स्कोर करना है। मिनिमम एज लिमिट भी 17 इयर्स होता है, बिकॉज हर एक चीज़ का अपना एक प्रॉपर उसका एक टारगेट होता है कि आप इतनी Eligibility क्राइटेरिया आपकी ये सब होनी चाहिए। अगर हम बात करते हैं bhms के, तो एक अंडर ग्रेजुएट है, साढ़े पाँच साल का कोर्स है, डिग्री कोर्स है ये आपका, ठीक है। 50% मार्क्स आपको ट्वेल्थ में चाहिए और इसका जो एडमिशन प्रोसेस है ये सारा कुछ एंट्रेंस बेस्ड होता है। एंट्रेंस बेस्ड यानी कि आपको नीट का एग्जाम क्वालिफाई करना होता है, ठीक है। एंड कोर्स की जो फीस है वो लगभग मान के चलिए आपकी स्टार्ट हो जाती है 1 लाख के अप्रॉक्स से लेके ये 3 लाख, मतलब मिनिमम इतनी फीस होती है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम बात करते हैं स्पेशलाइजेशन की, तो देखिए जब आप bhms कर लेते हैं तो bhms करने के बाद लाइक आप स्पेशलाइजेशन किस में करते हैं, आप उसमें स्पेशलाइजेशन कहाँ किस किस चीज़ों में कर सकते हैं, फार्मेसी में कर सकते हैं, साइकेट्री में कर सकते हैं, स्किन स्पेशलिस्ट, इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट, ठीक है। साथ ही साथ आपका क्लिनिकल रिसर्च एमएससी कर सकते हैं, एमडी कर सकते हैं। यहाँ पे जितने चीज हमने यहाँ पे जो लिखा है वो इसमें आप क्या कर सकते हैं, अपनी एक स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि ये एक पॉइंट है आपके जहाँ पे आप स्पेशलाइजेशन बहुत ही अच्छे से परफॉर्म किया जा सकता है। अब बात आती है बेटा पोस्ट ग्रेजुएशन, क्योंकि आपने बैचलर डिग्री ले ली, बैचलर डिग्री के बाद आपको क्या करना है, मास्टर डिग्री लेनी है। अगर आप लेना चाहते हैं तो मास्टर डिग्री किस चीज़ों में ले सकते हैं, आपके पास क्या सिर्फ एमडी का ऑप्शन होता है और इधर आपके पास एमएससी का भी ऑप्शन होता है। तो देखिए आप किस किस में एमएससी क्लिनिकल रिसर्च, ठीक है, मेडिसिन में, एमएससी ह्यूमन जीनोम में, मीन्स ये सारे कोर्सेज हैं जिसमें आप पोस्ट ग्रेजुएट का कोर्स जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि ये आपके पास जो कोर्सेज हैं जिससे आप पोस्ट ग्रेजुएशन के अपने कोर्सेज आगे और फर्दर स्टडीज़ के लिए कर सकते हैं। अब बात आती है कि bhms के बाद क्या सिर्फ हम डॉक्टर ही बन सकते हैं, हमारे पास क्या और कोई अदर ऑप्शन है? तो homeopathy doctor तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन है कि जहाँ पे मेडिकल टेस्ट हो गया, running diagnosis, treating patient and prescribing the medicine, जो एक डॉक्टर का काम होता है। पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट बन सकते हैं, प्राइवेट प्रैक्टिशनर बन सकते हैं, टीचर और लेक्चरर भी बन सकते हैं एंड साथ ही साथ फार्मासिस्ट भी आप बन सकते हैं, ठीक है। सो इसमें अगर बात करें तो आपके पास जॉब प्रोफाइल में सिर्फ और सिर्फ एक डॉक्टर तो है ही है, वो तो आपके पास मेजरली है, लेकिन उसके अलावा भी ये भी चीज़ें आपके लिए पॉसिबल हैं। और अगर हम बात करते हैं एम्प्लॉयमेंट एरिया कि क्या-क्या एम्प्लॉयमेंट एरिया हैं जहाँ पे आप bhms के बंदे रिक्रूट किए जा सकते हैं, तो देखिए एक तो हो गया आपका मेडिकल कॉलेज हो गया जहाँ पे रिक्रूट किया जा सकता है, जहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं homeopathic medicine and the pharmacies में, डिस्पेंसरीज में, ठीक है, कंसल्टेंसी में, साथ ही साथ एनजीओ हेल्थ केयर कम्युनिटी में, life science and pharmaceutical industry में and clinic nursing home hospital या प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो।
इसमें भी आप अपना आगे का फ्यूचर बना सकते हैं, ठीक है। सो बच्चों ये थी एक important discussion about the BHMS, क्योंकि अब आपके सामने ये बहुत बड़ी समस्या होती है कि सब कुछ अब ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, आपको पता है आगे बहुत से स्टेट के अभी स्टार्ट होने भी बाकी हैं, तो बच्चों में कहीं ना कहीं इस बात का कन्फ्यूजन होता है कि हमें क्या लेना चाहिए। तो ये एक उसके लिए एक सोल्यूशन है। रही बात कि आपको कौन सा बेस्ट होगा, सबसे पहले आपको अपनी चॉइस को समझना होगा कि आपको क्या बनना है, ये समझना होगा, एंड देन आप डिसाइड कीजिए कि इसमें क्या-क्या स्कोप है। जैसा कि हमने आपको वीडियो में बताया, इसी तरीके के और भी कोर्सेज के वीडियोस आपके लिए पड़े हैं इस चैनल में है, आप Exam Adda चैनल में देख सकते हैं। तो बच्चों इसी तरीके के लेटेस्ट अपडेट एंड इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे साथ हमारे चैनल में लगातार बने रहिए। जल्दी ही मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Till then bye and thank you so much.